uttar pradesh में एक बार फिर सत्ता के नशे की हनक और गुरूर का मामला सामने आया है। यूपी के झांसी जिले के गरोठा से bjp विधायक के बेटे ने बालूघाट के कर्मचारियों को बुरी तरह से मारा और पीटा है। यही नहीं, पूरी घटना सीसीटीवी में कैद होता देख bjp विधायक के बेटे ने कैमरे भी तोड़ दिए। दोस्तों, पूरा मामला इसी जीरो टॉलरेंस वाले प्रदेश uttar pradesh का है। खबरों के मुताबिक झांसी के गरोठा विधायक जवाहर राजपूत के बेटे ने बालूघाट पर मौजूद कर्मचारियों से जमकर अभद्रता और मारपीट की है। रिपोर्ट के मुताबिक भाजपा विधायक का बेटा बालूघाट पर अपने दर्जनों असलाहधारी समर्थकों के साथ पहुंचा और टोकन लूटने का प्रयास कर रहा था। इस पर वहां मौजूद कर्मचारियों ने जब विरोध किया तो भाजपा विधायक के बेटे और उसके साथियों ने सभी को जमकर पीटा और तोड़फोड़ भी की। कुछ लोग भाजपा विधायक के बेटे को सिर्फ सत्ता के नशे में चूर नहीं बल्कि शराब के नशे में भी होने की बात कह रहे हैं। गरोठा विधायक का बेटा यहीं नहीं रुका, जब मौके पर पुलिस पहुंची तो उसने उनके साथ भी बदतमीजी और अभद्रता की। पुलिस के साथ बदसलूकी की वीडियो अब तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। uttar pradesh की मुख्य विपक्षी पार्टी samajwadi party ने भी इस मामले की गंभीरता को देखते हुए ट्वीट किया है। सपा की ओर से कहा गया है कि भाजपा विधायक के बेटे की गुंडई, कैश लूटा, कर्मचारियों को पीटा। झांसी के गरोठा से भाजपा विधायक Jawaharlal Rajput के बेटे ने अपने गुर्गों के साथ बालूघाट पहुंचकर दिखाई दबंगई। घाट पर टोकन का कैश लूटा, कर्मचारियों को पीटा, थाने में दी भद्दी भद्दी गालियां, बेहद शर्मनाक। मुख्यमंत्री जी, आरोपी भाजपा विधायक के बेटे के खिलाफ कब चलेगा बुलडोजर? ये samajwadi party का ट्वीट था। दोस्तों, सत्ता की हनक और दबंगई का ये कोई पहला मामला सामने नहीं आया है। प्रदेश में बीते काफी वक्त से इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं। अभी कुछ दिनों पहले ही इसी यूपी के कानपुर शहर में एक नहीं बल्कि दो-दो वारदातें ऐसी हुई जिसमें सीधे तौर पर भाजपा नेताओं की संलिप्तता थी। एक सिख व्यापारी की गाड़ी अपनी गाड़ी से छू जाने पर भाजपा पार्षद पति ने उस कारोबारी को इतनी बुरी तरह से मारा पीटा था कि उसकी आंख की रोशनी चली गई और एयर एम्बुलेंस के जरिए उस सिख कारोबारी को दिल्ली के एक अस्पताल ले जाया गया। वहीं इसी कानपुर में bjp पार्षद ने एक दुकानदार को सिर्फ इसलिए पीट दिया क्योंकि उसने उनसे सिगरेट के पैसे मांग लिए थे। दोस्तों, ये है सत्ता की मलाई चाट रहे नेताओं की हकीकत। जिसको मन आएगा मार देंगे, जिसको जी चाहेगा पीट देंगे। खैर, सरकार अगर इसी को रामराज कहती है तो भैया यही रामराज होगा। नमस्कार।